बदलापूर की घंड़ना से हर कोई वाकिफ है और सब को मालूम है कि किस तरीके से इस पूरे मामने में एक्शन लिया गया है इस एक्शन लेने के दौरान क्या-क्या लापरवाही हुई है असमवेदंशिल रवई अपनाया गया है मासूम बच्चियों का यौन शोशन होता रहा और स्कूल प्रबंधन को इसकी जानकारी भी नहीं लगी स्कूल प्रबंधन की कहां परवाही है पूलिस अधिकारियों की कहां परवाही है और साथी जो जाच अधिकारी थे उनकी कहां परवाही है कई सारे सवाल बदलापुर की घटना के बाद खड़े होते हैं आपको बता दें कि MBA यानि कि विपक्ष ने महराश्ट्र बंद का अहवान किया लेकिन Bombay High Court ने कड़ी फटकार लगाई Bombay High Court ने कहा कि बंद का ऐलान नहीं किया जा सकता बंद का अहवान कोई भी पार्टी नहीं कर सकती है क्योंकि इस दोरान हिंसक जड़प होती है नुकसान होता है और अगर कोई नुकसान होता है तो इसका पूरा जो खर्च होता है वो उसी को उठाना पड़ेगा जो बंद का अहवान करेगा महराश्ट्र आग में जुल से नहीं इस वज़े से बॉम्बे हाई कोट ने कड़ी फटकार लगाई और जो बंद बुलाय जा रहा था इस पर रोक लगाती है दूसरी तरफ आप देखे आज एक तस्वीर सामना है है लोगों को लगा कि शायर ये बंद नहीं होगा लेकिन बंद तो नहीं हुआ फिर भी विपक्ष ने इसको लेकर मौन प्रदर्शन किया हाथ में काली पट्टी बाथ कर मुह में काला मास्क लगा कर बदलापूर की घटना को लेकर और इससे जुड़ी जाच को लेकर मौन प्रदर्शन किया गया शरत पवार विपक्ष के और भी कई लीडर्स यहां पर नज़र आएं सुप्रिया सूले भी आपको नज़र आईं जब इन्होंने प्रदर्शन किया है और इस साफ तोड़ पर कहना है कि जिस तरीकी की उत्पेडन की घटना बदलापूर से सामने आ रही है ये हैरान करने अब आपको ये हम बताने जा रहे हैं कि आखिरकार विपक्षिक किन किन पॉइंट्स को लेकर इतना आग बबूला हुआ है बदलापूर की घटना अभी हाली में एक कोलकाता कांड आया है वो भी चौकाता है बदलापूर की घटना ऐसा लगता है जिसने इस घटना को मासुम बच्चियां जो कि वाश्रूम गई और वहां पर उस व्यक्ति ने उनके कपड़े उतारे गिनावनी हरकत की और घर में नहीं बताय जाने की धंकी ती ये भी कहा कि अगर उन्होंने बताया तो उनके साथ वो कुछ गलत कर देगा यानि कि मार देगा दराया धंकाया दो दिन बाद एक मासुम बच्ची को जादा दर्द हुआ तो उसने अपने घर में पैलन्स को बताया कि स्कूल में बॉस्ट्रूम में दादा ने मुझे प्राइवेट पार्ट में काटा था आप समझ रहे हैं एक मासुम बच्ची के प्राइवेट पार्ट में उस वहशी में काटा था और तडप रही थी ओ बच्ची इस वज़े से उसने अपने घर में बताई ये बात कि मुझे दर्द हो रहा है दादा उनको बोलते हैं जो अपने से बड़े भाई होते हैं और उस बच्ची ने यही नाम नहीं कर बताया था कि मुझे दादा ने प्राइवेट पार्ट पर काटा था आप ये देखी तुरण पैरेंट्स पहुंचे स्कूल प्रबंदन में शिटायद दर्ज करवाने के लिए इस स्कूल की इतनी बड़ी लापरवाही कि उन्होंने इस मामले को लेकर गंभीरता से नहीं लिया उन्होंने सुना समझा उनको ये लगा कि हमारी स्कूल की साख खराब हो जाएगी लेट लतिफी की गई पैरेंट्स दोड़ते गए पुलिस स्टेशन थाने में रिपोर्ट दर्ज करवाने के लिए लेकिन ये रिपोर्ट दर्ज नहीं की गई है देखे 12, 13, 14 लगतार बच्यों का योंग शुशन होता रहा जानकारी मिली 17 तारी को भाग दोड करने के बाद 17 तारी को 12 घंटे दजार करने के बाद राग तकरीबन 12 बजे के बाद पेड़ित पक्ष की रिपोर्ट लिखी गई और इस पर एक्षन लिए जाने के बाद कही गई जिलोगों ने टाल मोटेली की थे उन अधिकारियों के खिलाफ बाद में एक्षन लिया गया उनको हता दिया गया लेकिन वो जो वक्त गया उसका क्या कितना असमवेदन शील रहा पुलिस स्टाफ इस पूरे घटना को लेकर दो मासुम बच्चिया नाजुक से बच्चिया आप हमारे आसपास देखिए तीन साल चार साल की बच्चिया फूल से नाजुक होती हैं उनके साथ ऐसी घटना और दूसरी बात कि जब इस मामने के जांच के लिए जिन अधिकारियों को रखा गया उनमें से एक महिला अधिकारी है उन्होंने पैरेंस से पूछा कि आपके बेटियां देर तक साइकिल चला रही थी ये कोई सवाल होता है साफ तरपार पैरेंस बता रहे हैं कि बच्चि और उसमें इतनी बड़ी लापर वाही वो भी उन महिला दिकारियों की जो सुरक्ष में तनात की जानी चाहिए इसकूल की कितनी बड़ी लापर वाही है इसकूल प्रबंधन खास तोर पर जिस आरोपी ने इस घटनों को अंजाम दिया अक्षय शिंदे जिसका नाम है पहल पर कोई भी लेडिज क्यों नहीं है छोटी पीकी ने की यह फार सुज्पाइ के लिए चुश्य पार पिछले सो और तरीक की घटनाओं को अजाम दे रहा था मासू बच्चेयों जब एक लड़की को जादा तक्रीफ हुई तब इस मामने का खुलासा हुआ आप समझ सकते हैं कि हमारे आसपास किस तरीके का महौल और आपको इस समझना होगा कि जो लोग इस तरीके के घंडाओं का अंजाम देते हो हमारे आसपासी हैं बहुत दूर से कोई नहीं आता है आसपासी वो रक्षसी प्रवत्ती की लोग बैठे हुए हैं जो हमारी नंदी सी मासूम सी बच्चियों को कोचलने के कोशिश करते हैं कितना वहशी पने अक्षय शिंदे के बारे में आप देखिए इसके बारे में जो जानकारिय आई इसके तीन शारिया हो चुकी है तीनों बीवयं इसके साथ नहीं रहती है जाहिर से बात है कि अपना अधिक प्रवित्ती का विक्ती है और इस वज़े से इसकी बीवयं इसको छोड़का चड़ी गई ये मामला तब और भड़क गया जब आरोपी के माता पिता ने ये कहा कि पिछले 15 दिन से ही मेरा बेटा नौकरी पर जा रहा है शोचाले साफ करने के लिए उसका इस पर कोई हाथ नहीं है शरामानी चाहिए आपको पता ही कि आपका बेटा पहले से ही क्रिमिनल रिकॉर्ड रहा है किस तरीके से वो मार्पीट अपने बीवियों के साथ करता था किस तरीके की हरकते करता था और उसके बाद उसकी बीविया उसको छोड़कर चली गई और आप पक्षली रहें जिसके भी बच्चे जोटे बच्चे आप तो बेटी और बेटा कोई भी सेफ नहीं बाहर इस्कूल प्रबंदन ने लापरवाही दिखाई क्रिमिनल का रिकॉर्ड चेक नहीं किया दूसरी बात की इस पूरे मामले की सामने आने के बाद लेट लतीफी की गई गंभीरता से लिया नहीं गया क्योंकि अपनी चवी सुधार नहीं थी अपनी चवी को बचा कर रखना था पुलिस अधिकारियों ने भी कहा लापरवाही की आसमवेदन शिल्रवाया इस इतने गंभीर मुद्दे को लेकर लेकिन जब भी पूरा मामला मीडिया में आया उसके बाद जाच हुई इसकूल की प्रिंस्पल टीचर की खिलाफ एक्शन लिया गया उनको हटा दिया गया जिन अधिकारियों ने लापरवाही की घंटों इतजार करवाया पेडित पक्ष को उनको हटा दिया गया सस्पेंड क्या क्या और अब इस मामले को लेकर जो विपक्ष है वो उग्र होता हुए नजर आ रहा है क्योंकि इस तरीके की घंटा बर्दाष्ट नहीं किय जाने चाहिए और बिल्कुल बर्दाष्ट नहीं किय जाने का एंवे जो एंवे दल है अब सभी ने मिलकर इसको प्रमुक्ता से उठाया और अब प्रदर्शन क्या जा रहा है महारास्त बंद का पहले अहवान करने के कोशिश थी लेकिन बॉम्बे हाई कोड की फटकार के बाद वह अहवान को प्लान किया जा रहा था उसे पूरा नहीं किया किया क्योंकि बॉम्बे हाई कोड की जो सुनवाई थी इस दौरान बॉम्बे हाई कोड ने स्वता इस पर संग्या लेकियों कहा है कि आप किसी भी तरीके से बंत नहीं बुला सकते हैं और विपक्ष्ण इस बात को माना स्विकार किया कि ठीक है लेकिन शांती पूरे तरीके से मौन प्रदर्शन किया जा रहा है देखना यह है कि विपक्षा के और किस तरीके से स्मुद्ध्य को ठाता है सत्तपक्षकस पर क्या कदम होता है क्योंकि महिलाओं के साथ हो रही बरबरता यह हमारे देश के कैसी इस्तिती हो गई है कि इसे रोक पाना एक बहुत बड़ी चुनोती बन चुका है आप अपनी बेटियों का ख्याल खुद रखिए अपनी बेटियों का ख्याल आप खुद रखिए चाहे वो मासुम बच्ची हो चाहे वो जवान हो चाहे वो किशोर हो कोई भी हो क्योंकि आपके आस पास आपकी बेटियों के खरीब किस प्र पानियत नहों पाए जो इन दो मासुम बच्चियों के साथ हुई है आपको पता है एक मासुम बच्ची की कमर की हड़ी टूगे ये साथ से मैं क्रैक हो गई है सोचिए उसको कितनी तकलीफ हो रही होगी और जब उसको दरदू अतब जाके उसने अपने पैरेंट्स को ये बा जड़ को दो पामाँ जड़ होगी घाप लागे पामाँ शानियोर्णा जड़ को ये खाल जसको कितनी तकलीप मैं तकलीब साथ पालगे होगी पाल